भारती टीम के ओल राउंडर हार्दिक पांडिया ने नए साल के पहले ही दिन बॉलिवुड एक्ट्रेस नताशा स्टैनकोविक के साथ सगाईकर फैंस को खुशखबरी थी पांडिया ने दुबाई के क्रूस पर नताशा को अंगूठी पहना कर अपना हमसफर चुना दोनों को क्रिकेट जगत और बॉलिवुड जगत से खुब बधाईया मिली वहीं पांडिया की एक्स गल्फरेंड उर्वशी रोतेला ने भी पांडिया को बधाई दी इसके अलावा कभी नताशा के साथ चर्चा में आये अली गोनी ने भी दोनों को बधाई दी गोनी ने हाल ही में एक इंटर्व्यू में बात करते वे पांडिया और नताशा को लेकर नया खुलासा किया है सगाई से पहले पांडिया का नाम कई हसीनाओं के साथ जोडा गया माना जा रहा था कि पांडिया नताशा को कुछ ही महिनों पहले मिले लेकिन अली गोनी का कहना है कि वो लंबे समय से एक दूसरे के टच में थे गोनी ने कहा नताशा ने कुछ समय पहले हर्दिक पांडिया के साथ अपने रिष्टे के बारे में मुझे बताया था नताशा हर्दिक से बहुत प्यार करती है और हर्दिक भी उनसे प्यार करते है मुझे याद है कि नच बल्ये के दौरान भी नताशा हर्दिक को फोन किया करती थी ये दोनों एक दूसरे के साथ अच्छे लगते हैं और मैं नताशा के लिए काफी खुश हूँ ये एक दूसरे के रे परफेक्ट जोड़ी है नताशा काफी स्वीट और केरिंग है बता दे नताशा ने फिल्म सत्यागरह से बॉलिवुड में कदम रखा 2014 में वो रियालिटी शो बिक बॉस में शामिल हुई थी तभी उन्होंने बहुत लोग प्रियता हासिल की अलाकि नताशा की पहचान तब चार गुना बढ़ गई जब वो बाच्चा के गाने डीजे वाले बाबू में जबरदस्त डांस करती नजर आई थी